ऐसी कमाल की मशीने जिने देख कर आप भी चाउंक उठेंगे उससे पहले ऐसे ही और रॉमांचिक वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल प्लेनेट और्थ इंडिया को सब्सक्राइब करना न भूलें सबसे पहले बात करते हैं ग्रैब एंड ड्राइव मशीन की जो एक आधुनिक समय की आधुनिक मशीन है इसका इजाद यूके में हुआ जिसका इस्तिमाल इस तरह लकडी के बंबूओं को कहीं रोपने के काम में लिया जाता है इस मशीन के पास पक्की सिमेंट की दिवारों और चटानी पत्थरों को तोड़ने जितने ताकत है तो इस तरह कि इस मशीन का इस्तिमाल करना इस मशीन के लिए चुटकी बजाने जैसा आसान काम है एनर ग्रीन नाम की ये मशीन अन्वांचिट जगाओं पर उगने वाली घास की कटाई के खातिर बनाई गयी है साथी इसका इस्तेमाल अच्छी हरी-बरी जगाओं और सडकों के किनारे उगने वाले पेड़ पौधों को काटने और नदियों के किनारे उगने वाली धेर सारी घास को काटने में भी किया जाता है इस मशीन में ओपरेटिंग कैबिन में एसी भी लगी है जो ओपरेटर को सुकून दिलाय रखती है ये मशीन हर एक तरहें के फील्ड्स में काम करने में सक्षम है जिससे हर बार एक अच्छा परिणाम निकल कराता है ग्रीब एंड ग्राइब अमारी लिस्ट की ये तीसरी मशीन बड़ी लाजवाब है ये मशीन खास तोर पर बनाई गई है पेड़ों की पत्तियों को एकठा करने के लिए जो अकसर पब्लिक एरियाज और पार्क्स में लगे पीडों से नीचे गिरती रहती है ये दिखने में एक वैक्यून क्लीनर जैसी लगती है लेकिन जनाब ये वैक्यून क्लीनर बड़े पैमाने पर काम करने वाला क्लीनर है पत्तियों को उठाने में कोई मशक्कत नहीं करने पड़ती बस मशीन को टारगेट एरियाज में चलाते रहना है और क्या ये मशीन असल में किसानों के एक बड़ी समस्या को दूर करती है जो की बची हुई सूखी फसलों के गठर बनाना दो मीटर लंबी ये मशीन दो टन से भी ज्यादा भारी है जो एक टन जितना भारी वज़न उठाने में सक्षम है इस मशीन का रैपिंग सिस्टम सच में लाजवाब है जो एक मिनट में 30 बार रोटेट करके किसी भी गठर को बड़ी आसानी से पैक कर देता है हमारी लिस्ट की सबसे खास और आखरी मशीन हैक आवर लूड नीदरलेंड में बनी इस मशीन को आलों के बड़े स्केल की हार्वेस्टिंग के खातिर बनाया गया है यह हाइली आटोमेटिक ट्रेलर मशीन ना केवल सिर्फ आलों की हार्वेस्टिंग के लिए बनायी गई है बलकि इससे जमीन में फैली अन्मांचित जड़ों को भी काटा जा सकता है आपको हमारी आज की यह मशीने कैसे लगी नीचे कॉमेंट सक्षन में ज़रूर बताईएगा दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेर और कमेंट ज़रूर करें साथ ही ऐसे ही और नए वीडियो के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलें और आपको जिस प्रकार के भी वीडियो चाहिए उनके बारे में आप हमें कमेंट बोक्स में बता सकते हैं लोटेंगे जल्द ही नए वे ऐसे ही रोमांचक वीडियोज के साथ धन्यवाद